हेलो, मैं डॉक्टर नाजिया नौशीन सिद्दीक़ा, मैं डर्माटोलॉजिस्ट मलकपेट में doctor Nazia skin and hair clinic में प्रैक्टिस करती हूँ। आज सुमन टीवी में मैं hair loss, बालों का झड़ना, इसके बारे में थोड़ा बात करूँगी। इस विषय पे हम थोड़ी चर्चा करेंगे कि hair loss क्यों होता है, hair loss के रीज़न्स और hair loss कौन से एजेस में, उसके रीज़न्स क्या है, उसको मैनेजमेंट कैसा है, उसका ट्रीटमेंट क्या है। तो जब हम hair loss के पेशेंट्स को देखते हैं तो ब्रॉडली hair loss को डिफ्यूज़ hair loss और patchy hair loss. Diffuse diffuse hair loss का मतलब है कि ओवरऑल बालों की कमी होना, इंसान के सर पे ओवरऑल thinning, पूरे डिफ्यूज़ hair loss होना, वो एक चीज़ है। ये डिफ्यूज़ hair loss के कई रीजंस होते हैं। उसमें एक तो है न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी, कोई भी ग़िज़ा में प्रोटीन की डेफिशिएंसी है या आयरन की डेफिशिएंसी है या मैक्रो या माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी है, इससे विटामिन डी थ्री की, बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी से डिफ्यूज़ hair loss होता है। और एक इम्पॉर्टेंट रीज़न है थायराइड के problems, hyper thyroidism, hyper hypothyroid, दो भी दोनों हाइपर थायराइड बढ़ने से या कम होने से, दोनों चीज़ों से भी डिफ्यूज़ hair loss होता है। और भी कई रीजंस है, जैसे कि कोई बीमार हो जाता है इंसान, अब कोई भी बीमारी हो या कोई भी सिक पीरियड हो या सर्जरी हो, उसके तीन चार महीने के बाद थोड़ा सीवियर hair fall पेशेंट्स में पाया जाता है, उसको बोलते हैं टेलोजन एफ्लूवियम। बेसिकली होता यह है कि जो इंसान की बॉडी पे, उसके हेल्थ पे जो प्रॉब्लम गुजरता है, बालों पर उसका असर लेने के लिए थोड़ा टाइम लगता है, जैसे कि तीन से चार महीने। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप एक प्रेग्नेंट वीमेन पे हिस, में हिस्ट्री में लेते हैं कि डिलीवरी या सर्जरी के बाद हम लोग ऑब्जर्व करते हैं कि औरतों में चार महीने के बाद सीवियर hair fall होता है, तो इसका मतलब है ये है टेलोजन एफ्लूवियम। क्या चार जो भी हेल्थ इश्यू, किसी को टाइफॉइड फीवर्स के बाद, और हम लोग एक ज़माने में देखते थे कोविड, कोई भी पेशेंट जब कोविड से इन्फेक्ट होता था उसके तीन चार महीने के बाद सीवियर hair fall प्रेजेंट करते थे पेशेंट, सीवियर। Uh, मैं समझती हूँ कि कोविड इतनी सीवियर बीमारी थी कि उसका hair fall भी प्रोपोर्शनेटली बहुत सीवियर हुआ करता था पेशेंट्स, वो टेलोजन एफ्लूवियम है ये। ये आ, इसके अलावा कई और चीज़ें हैं जैसे सिस्टमिक लूपस एरिथेमेटोसिस और कई बीमारियां। हर बीमारी में hair fall डेफिनेटली प्रेजेंट करता है, क्योंकि जो इंसान हेल्दी होता है उसके बाल हेल्दी होते हैं। और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैं यूथ को मैसेज देना सोच रही हूँ कि एक hair fall, जैसे पेशेंट्स, थोड़े ओबीज पेशेंट्स हम लोग जब देखते हैं तो उसमें चांसेस हैं कि उनके बॉडी में एंड्रोजन एक्सेस होता है, उसकी वजह से भी एंड्रोजेनेटिक एलोपेशिया प्रेजेंट करता है। तो मैं तो पहले बात करी थी डिफ्यूज़ hair fall की, और नेक्स्ट मैं बोलूँगी पैची hair fall के बारे में। जो पैचेस, ऐसे पैचेस बने हुए hair fall किस में प्रेजेंट करते हैं। एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है एलोपेशिया एरिएटा, जैसे कि उर्दू में बोलते हैं जू काटना, या ऐसा जो चिकना हो जाता है स्कैल्प के ऊपर, इसको बोलते हैं एलोपेशिया एरिएटा। ये एक ऑटो इम्यून डिसीज़ है। ऑटो इम्यून का मतलब आ, इंसान के बॉडी के अंदर सेल्स के बीच में एक लड़ाई सी हो जाती है जिसकी वजह से ऐसा होता है। पैची hair fall में भी फाइब्रोजिंग एलोपेशिया एक अलग चीज़ है। फाइब्रोजिंग एलोपेशिया जिसमें स्किन, जो स्कैल्प का स्किन है वो थिक हो जाता है, उसको बोलते हैं फाइब्रोजिंग एलोपेशिया, फाइब्रोसिस, थिकनिंग। वो फाइब्रोजिंग एलोपेशिया में कई रीजंस होते हैं जिसकी वजह से वहाँ पर hair fall भी होता है और स्कैल्प थिक भी हो जाता है। वो भी एक एलर्जिक कंडीशंस है जिसके रीजंस हो सकते हैं लाइकन प्लानस और डिस्कॉइड लूपस एरिथेमेटोसस, ऐसे चीज़ें, उसकी वजह से ये patchy hair fall with fibrosis भी हमें आ, हम लोग कई पेशेंट्स में ऑब्जर्व करते हैं। तो इसमें पेशेंट को एग्जामिन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं कि हर hair fall की दवा एक नहीं होती, जैसा उसका रीज़न है उसका कॉज के हिसाब से ही आपको दवा देनी है। तो एग्जामिनेशन ऑफ the scalp में कई इन्वेस्टिगेशंस होते हैं, जैसे कि हेयर पुल टेस्ट है, एग्जामिनेशन ट्राइकोस्कैन है, डर्मोस्कोपी है, ट्राइकोस्कोपी है। ये करने के बाद हम लोग एक डायग्नोसिस को पहुंचते हैं कि ये hair fall का रीज़न क्या है, इसका डायग्नोसिस क्या है, वेदर ये डिफ्यूज़ एलोपेशिया है या टेलोजन एफ्लूवियम है या एलोपेशिया एरिएटा है या कुछ और और कुछ कोई रीज़न से, जैसे कि मैं बता रही थी कि टीनिया कैपिटिस है या डी एल ई है, ऐसे रीजंस, उसका डायग्नोसिस निकालने के बाद ही और थोड़े इन्वेस्टिगेशंस, अगर कोई चीज़ कंफर्म नहीं है तो थोड़े ब्लड इन्वेस्टिगेशंस और स्कैल्प बायोप्सी। एक स्कैल्प बायोप्सी एक बहुत बेहतरीन ट्रीटमेंट है जो करने से कंफर्म रिपोर्ट अपने को समझ में आता कि ये hair fall का रीज़न है क्या, उसके हिसाब से डर्मेटोलॉजिस्ट आपका ट्रीटमेंट प्लान करते हैं। तो मैं ये बोलना चाह रही हूँ कि बस hair fall जब पेशेंट्स देखते हैं तो वो सोचते हैं कि हेयर ऑयल लगाने से या कोई शैम्पू चेंज कर देने से उनके hair वापस आ जाएंगे, ऐसा नहीं होता है। इनफैक्ट शैम्पू और हेयर ऑयल वो कुछ नहीं कर सकते आपके hair regrowth में, उसका कुछ रोल होता नहीं है। हेयर ग्रोथ होती है मेडिसिन्स की वजह से। जो प्रॉब्लम क्या है उसको डायग्नोसिस करने के बाद उसके टैबलेट्स, सीरम्स, लोशंस, ये सब। और अदरवाइज़ अगर कोई सीवियर एंड्रोजेनेटिक एलोपेशिया, एक इंपॉर्टेंट चीज़ है एंड्रोजेनेटिक एलोपेशिया, उसको बोलते हैं पैटर्न बाल्डनेस, जो थोड़े मेल्स में सामने से एम शेप बन जाता है, बाल पीछे हटते रहते हैं, फोरहेड बड़ा होने लगता है और सर के पीछे से बाल कम होने लगते हैं, उसको बोलते हैं मेल पैटर्न बाल्डनेस और एंड्रोजेनेटिक एलोपेशिया। वो बहुत कॉमन है क्योंकि वो एंड्रोजेंस की वजह से होता है। ऐसे पेशेंट्स में सर्टेन मेडिसिन्स होते हैं, वो इस्तेमाल करने से hair regrowth पॉसिबल है। और hair regrowth is not an overnight, रात रात आपके सर पे बाल आना तो पॉसिबल नहीं है। जैसे hair fall होने के लिए टाइम ज़्यादा लगता है, वैसे हेयर ग्रोथ होने के लिए भी टाइम ज़्यादा लगता है। तो पहले वन टू टू मंथ्स तो आपका hair fall थमने के लिए लगते हैं आफ्टर you start medicine, और फिर what I see in my patients, third month में hair regrowth स्टार्ट होती है। और जब हम एक्टिव इंग्रेडिएंट्स, एक्टिव मॉलिक्यूल्स इस्तेमाल करते हैं hair regrowth के लिए, तो थ्री मंथ्स के बाद at the end of six months हमें अप्रोप्रिएट हेयर ग्रोथ, मतलब कुछ फ़र्क समझ में आ गया, अच्छी ग्रोथ आ गई दिखने के लिए हमें सिक्स मंथ्स लगते हैं। और बहुत सारे इतने इनोवेटिव प्रोसीजर्स आ चुके हैं ट्राइकोलॉजी में। ट्राइकोलॉजी एक स्टडी है hair की। डर्माटोलॉजिस्ट जो है, डर्माटोलॉजिस्ट जो पढ़ाई करते हैं उसमें ट्राइकोलॉजी भी आता है, वो लोग hair के बारे में पूरा पढ़ाई कर। ट्राइकोलॉजी में आजकल इतने अच्छे इनोवेटिव प्रोसीजर्स आ गए हैं, जैसे कि injections, P R P, platelet rich plasma, growth factor concentrate, और और कई कई जगहों पे बोटुलिनम टॉक्सिन, ये एक इंजेक्शन है। उसके अलावा भी कई मीज़ो कॉकटेल्स, इंजेक्शंस वगैरह स्कैल्प में इंजेक्ट करने से बालों की ग्रोथ में हमें ज़्यादा इम्प्रूवमेंट नज़र आता है। और एक एक है light therapy, L E D therapy. एक लाइट, ये एक U S F D approved procedure है। वो लाइट आपके स्कैल्प पर रख के देने से स्टिमुलेशन होता है आपके ग्रोथ, हेयर ग्रोथ को। तो और ये भी एक बहुत अच्छा प्रोसीजर है बालों की ग्रोथ के लिए। और मैं इंसिस्ट करूँगी प्रोटीन कंजम्पशन, जैसे कि मैं ज़्यादातर लेडीज़ में देखती हूँ कि प्रोटीन की डेफिशिएंसी की वजह से भी hair बहुत लोगों के कम हो जाते हैं, तो प्रोटीन की डाइट में ऐड करना बहुत ज़रूरी है। तो मैं बस ये मैसेज देना चाह रही हूँ सुमन टीवी की तरफ से, अगर आपको hair fall का सीवियर प्रॉब्लम है, अगर आपको दिख रहा है कि आपका hair fall ज़्यादा है, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप कंसल्ट करिए एक बोर्ड सर्टिफाइड डर्माटोलॉजिस्ट को, जो आपके स्कैल्प को एवेल्युएट करेंगे, ट्राइकोस्कोपी करेंगे और आपके डायग्नोसिस के हिसाब से आपके लिए सही ट्रीटमेंट स्टार्ट करेंगे, जिससे आपको जल्द से जल्द बेहतरीन फ़ायदा हो सकता है और आप अच्छी तरह से आपके स्कैल्प पे अच्छे hair मेंटेन कर सकते हैं। स्कैल्प भी, स्कैल्प पे अच्छे hair रहना भी एक ज्वेल के बराबर है। तो मैं चाह रही हूँ कि एवरीबडी should, सबको चाहिए एक्सेस एक सही डर्माटोलॉजिस्ट को, जो आपके स्कैल्प के कंडीशन को डायग्नोज करे और hair fall को ट्रीट करे। Thank you so much. मैं फिर मिलूँगी कोई और विषय पे, फिर हम बात करेंगे कोई और विषय पे सुमन टीवी की तरफ से। मैं doctor Nazia Nausheen, Malakpet. Thank you.